वर्तमान महावीर खुला विश्वविद्यालय के स्कॉलरशिप के फॉर्म जो है वो स्टार्ट हो चुके हैं। अब देखिए, जो स्कॉलरशिप के फॉर्म है वो सिर्फ महिलाओं के लिए है, यानी कि गर्ल्स के लिए है। जिन महिलाओं और गर्ल्स ने वर्तमान महावीर खुला विश्वविद्यालय से बीए के लिए या बीकॉम, बीएससी, एमएससी कोई सा भी डिग्री, डिप्लोमा, सर्टिफिकेट कोर्स हो, उसके लिए यदि आप लोगों ने अप्लाई किया है तो उसके स्कॉलरशिप का फॉर्म जो है वो ओपन हो चुके हैं। यदि अभी तक आप लोगों ने उनके फॉर्म नहीं भरे तो आप किस प्रकार से भर सकते हैं, कौन कौन सा डॉक्यूमेंट आप लोगों की आवश्यकता होगी, लास्ट डेट क्या है, इसकी सारी जानकारी मैं आपको इस वीडियो में देने वाला हूँ। इससे पहले यदि आप लोग मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ताकि वर्तमान महावीर खुला विश्वविद्यालय से संबंधित आगे की जो भी ऑनलाइन अपडेट होती है उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुंचती रहे। तो सबसे पहले एक इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये जो फॉर्म है वो सिर्फ महिला ही भर सकती है और इस योजना का नाम है बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना, जो कि दो हज़ार बाईस दो हज़ार तेईस से चली आ रही है। यदि आप लोगों ने भी 2023 या 2022 सत्र में ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई किया है या फिर 2024 में आप ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई किया है तो इसके लिए जो स्कॉलरशिप के फॉर्म है वो ओपन हो चुके हैं। तो सबसे पहले मैं आपको उसको लास्ट डेट बता देता हूँ कि इसकी लास्ट डेट क्या है। देखिए, यहाँ पर पाँचवें नंबर पॉइंट पर लिखा हुआ है बालिका दूरस्थ शिक्षा योजना। इसकी जो ऑनलाइन फॉर्म स्टार्ट हो चुके हैं बीस नौ दो हज़ार चौबीस से स्टार्ट हो चुके हैं, यानी कि बीस सितंबर से स्टार्ट हो चुके हैं और इसकी लास्ट डेट है बीस ग्यारह दो हज़ार चौबीस, यानी कि बीस नवंबर। दो महीने हैं आप लोगों के पास में पूरे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए, तो बीस नवंबर से पहले पहले आप लोग इस फॉर्म के लिए अप्लाई कर दीजिएगा। ये जो फॉर्म है इस फॉर्म में लड़के यानी कि बॉयज़ इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते हैं, सिर्फ ये महिलाओं के लिए है, यानी कि जो गर्ल्स है वही इस फॉर्म को अप्लाई कर सकती हैं। तो यहाँ पर मैंने लास्ट डेट बता दी है। अब लास्ट डेट के बाद में हम लोग चलते हैं कि इसके कौन कौन से डॉक्यूमेंट आप लोगों के पास में होने चाहिए, तब आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो आप लोगों के पास में सबसे पहले जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, उसके बाद में आय प्रमाण पत्र होना चाहिए, अंतिम योग्यता की मार्कशीट या फिर प्रमाण पत्र की सत्यापित प्रति आप लोगों के पास में होनी चाहिए। यानी कि यदि आप लोग पोस्ट ग्रेजुएशन का फॉर्म भर रहे हैं या फिर यूजी का फॉर्म भर रहे हैं, पीजी का फॉर्म भर रहे हैं, तो इससे पहले जो अंतिम योग्यता थी, जैसे कि आप लोग बीए का फॉर्म भर रहे हैं फर्स्ट ईयर का, तो आप लोगों ने बारहवीं के पास में आप लोग बीए का फॉर्म भर सकते हैं या फिर बीएससी का फॉर्म भर सकते हैं, तो आप लोगों के पास में बारहवीं की मार्कशीट होनी चाहिए। इसी तरह से यदि आप लोगों ने M A, M S C, M com के लिए फॉर्म के लिए अप्लाई किया है तो आप लोगों के पास में जो बीए की जो फाइनल ईयर की मार्कशीट है वो होनी चाहिए। यदि आपके पास में अभी मार्कशीट ओरिजिनल नहीं है तो आप लोग इंटरनेट वाले, इंटरनेट वाली मार्कशीट से भी काम चला सकते हैं। अगला वाला महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट है फीस की रसीद आप लोगों के पास में होनी चाहिए। यानी कि जब आप लोगों ने इसका ऑनलाइन फॉर्म अप्लाई किया था तब उसका हार्ड कॉपी के साथ साथ में एक फीस की रसीद भी आती है, वो आपके पास में होनी चाहिए। यदि वो आपके पास में नहीं है या फिर फॉर्म भरते समय आप लोगों ने इसका प्रिंट आउट नहीं लिया है तो अब आप उसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं। आप लोग कैसे प्रिंट आउट निकालेंगे, सबसे पहले आप लोग वर्तमान महावीर खुला विश्वविद्यालय की वेबसाइट पर को ओपन कर लीजिएगा और ओपन करने के बाद में नीचे जब आपको जैसे ही आप लोग स्क्रॉल करेंगे तो यहाँ पर एक लास्ट में एक ऑप्शन मिलेगा प्रिंट फीस रिसिप्ट। इस वाले ऑप्शन पर आपको यहाँ पर सिंपली क्लिक करना है। इस पर क्लिक करने के बाद में कुछ जानकारी मांगेगा, जैसे कि यहाँ पर आपको स्कॉलर नंबर डालना है। यदि अभी तक आप लोगों के पास स्कॉलर नंबर नहीं आए तो आप लोग थोड़ा सा वेट कर लीजिएगा, उसके बाद आप उसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद में यहाँ से आप लोग उसको डेट ऑफ बर्थ डाल दीजिएगा। उसके बाद में यहाँ पर कैप्चर दिया गया है, ये कैप्चर यहाँ पर डाल दीजिएगा और उसके बाद में सबमिट पर क्लिक कर दीजिएगा तो आपकी जो फीस की रिसिप्ट है वो आपके सामने शो हो जाएगी, आप लोग उसका प्रिंट आउट ले लीजिएगा। उसके बाद में आप लोगों की फोटो होना आपके पास में होनी चाहिए, जन आधार कार्ड होना चाहिए, आधार कार्ड होना चाहिए और बैंक के खाते की पासबुक की कॉपी आप लोगों के पास में होनी चाहिए, ध्यान रखना। और बैंक की खाते की कॉपी आपकी खुद की होनी चाहिए। उसके बाद में मूल निवास जरूरी प्रमाण पत्र है, बीपीएल प्रमाण पत्र, यदि आप लोग बीपीएल से आते हैं तो आप लोग उसका बीपीएल का प्रमाण पत्र लगा सकते हैं, नहीं तो आप उसको लगाने की कोई आवश्यकता नहीं है। इसी तरह से यदि आप लोग हैंडीक्राफ्ट है तो आप लोग हैंडीक्राफ्ट का जो सर्टिफिकेट है वो लगा सकते हैं, वरना इसका भी कोई आवश्यकता नहीं है। तो ये महत्वपूर्ण डॉक्यूमेंट थे जो कि आप लोगों के पास में होना चाहिए। अब देख लीजिए आप लोग फॉर्म किस प्रकार से भर सकते हैं। फॉर्म भरने के लिए सबसे आपके पास में एक एसओएसओ आईडी होनी चाहिए। एसओएसओ आईडी आप लोगों को ओपन करने के बाद में आप लोगों को एक स्कॉलरशिप वाला जो पोर्टल है इसको ये वाला ऑप्शन आपको ढूंढना है। अगर ये ऑप्शन आपको नहीं मिलता, आप लोग अदर एक अदर ऐप इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे स्कॉलरशिप का ऑप्शन मिल जाएगा। इसमें सबसे पहले आप लोग इसे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपके आगे आएगा स्टूडेंट, स्टूडेंट को सेलेक्ट कर लेना। उसके बाद में जो जन आधार पोर्टल पर आपके फैमिली मेंबर जुड़े हुए हैं उसमें से आपका नाम कौन सा है वो सेलेक्ट करना है। उसके बाद में आप लोगों के आधार कार्ड नंबर डालना है और उसके बाद में आधार कार्ड नंबर पर ओटीपी आएगा, वो ओटीपी डालकर आपको सबमिट कर दीजिएगा। अब इस साइड पे पहले आप लोग यदि फर्स्ट बार अप्लाई कर रहे हैं तो आपको उसको प्रोफाइल बनानी पड़ेगी। प्रोफाइल बनाने के बाद में आप लोग उसको स्कॉलरशिप का फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। यदि आपसे स्कॉलरशिप का फॉर्म नहीं भरा जा रहा है तो आपको सबसे बेस्ट ऑप्शन है आप लोग ई मित्र वाले के पास चले जाइए, वो आप लोगों का स्कॉलरशिप का फॉर्म को अप्लाई कर देगा। अब देखिए इस फॉर्म को कौन सी महिलाएं अप्लाई कर सकती हैं, तो राजस्थान की रहने वाली सभी जो महिला है वो सारी महिलाएं इसको अप्लाई कर सकती है, चाहे वो किसी भी कैटेगरी से हो, चाहे वो S C, S T, O B C, general category की हो, कोई सी भी कैटेगरी की हो, इसमें कोई दिक्कत नहीं, आप लोग इसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। दूसरी इंपॉर्टेंट बात यह है कि इसमें आय कितनी होनी चाहिए, तो इसमें आय का भी कोई लफड़ा नहीं है, आपके पास में चाहे कितनी भी आय हो आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यानी कि आपकी फैमिली की आय चाहे कम हो चाहे ज़्यादा हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। यदि आप लोग महिला है तो आप इसको फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये महिलाओं के लिए जो निःशुल्क शिक्षा की योजना थी इसके बारे में यहाँ पर महत्वपूर्ण महत्वपूर्ण बातें मैंने बता दी हैं। आप लोग भी इस फॉर्म को अप्लाई कर सकते हैं। यदि आप लोग महिला है तो इस फॉर्म को आप लोग अप्लाई कर दीजिएगा। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण बात मैं आपको बता देता हूँ, यदि आप लोगों ने फर्स्ट बार फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, यानी कि फर्स्ट ईयर के लिए आपको फॉर्म को अप्लाई कर रहे हैं, तो आप लोगों को हर साल इस फॉर्म को इस वेबसाइट पर आकर आपको रिन्यू भी करवाना पड़ेगा। और ये भी आपको ध्यान में रखना है कि आप लोगों को एक बार में ही पूरी जो जितने भी पेपर हैं वो सारे पेपर को क्लियर करना ज़रूरी है। यदि आप लोगों ने सारे पेपर क्लियर नहीं किया, एक में बैक लग गई, दो में बैक लग गई है, तो आप लोग अगले साल को इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। ये आपको थोड़ा सा विशेष रूप से ध्यान में रखना है। तो आप लोग जब भी इसके एग्जाम देने जाओ तो अच्छी सी मेहनत करके पढ़ाई करके जाइए, ताकि एक बार में ही पूरा पेपर क्लियर हो जाए और आप लोग इस फॉर्म को अप्लाई कर सकें। तो यदि वीडियो अच्छी लगी तो लाइक एंड शेयर कीजिएगा, और यदि आप लोग मेरे चैनल पर पहली बार आए तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, ताकि वर्तमान महावीर खुला विश्वविद्यालय से संबंधित आगे आने वाली जो भी ऑनलाइन अपडेट होती है उसकी जानकारी सबसे पहले आप तक पहुँचती रहे।